कर्णिश्वर महादेव मंदिर में उम्डा शधालूं का सलाव पर पहुशनी लगे थे महिलाओं द्वारा भगवान कर्णिश्वर को बेल पत्र चड़ा कर जला भीशे किया गया वही नगर करनावद में पांच दिवसी मेले का आयोजन किया गया साथ ही महायग्य एवं शिव पुरान का आयोजन कर्णिश्वर मंदर परिसर में आयोजित क किया गया भगवान कर्णिश्वर के दर्शन के लिए मुख्यद्वार से शिवलिंग तक शद्धालू लाइन में खड़ी होकर अपने नंबर का इंतिजार कर रहे थे वही पुलिस प्रिशासन व्यवस्ता भी चौकन्नी रही शद्धालू के नुसार भगवान इसका नाम कर्णिश्वर महादेव कि क्या बता है अपको अपर दूर दूर से जनता आती हो मुरादें उनकी होती है पूरी होती है इसलिए यहां पर जो भी आता है जो भी बाबा करनेश्वर से मनत पांगता है उसकी सारी मनत पूरी होती है और बाबा करनेश्वर जो है राजा करने की एसी कृपा रही है इस नगरी के अंदर प्रति वर्स अभी इस वर्स से 26 वा यक्य हम करने जा रहा है इसमें हमारे शुव महापुरान चल रही है यक्य हो रहा है सुबह के सत्र में यक्य होता है दोपर की सत्र में शुव महापुरान होती है शाम के सत्र में फिर यक्य होता है और यहां पर अन्य हमारे पूर्वज लोग कहते थे कि यहां जो कर्णेश और महादेव बसे हुए उनका मंदिर की दिशा पूर्व की और थी और राजा कर्ण की बाहूं में और पार्वती जी को पूजन करने में कोई दिक्कत अगेरा अर्चन आ रही थी उसलिए उन्हें ने दिशा परिवर्त